किसी लफंदर का नाम लेना मेरे संस्कार में नहीं है, इसने मैं नाम नहीं लूँगा आप मुझे छमा करेंगे उतो बे मतलब का गुसा होकर के बीच में चले आते हैं, हम तो लोगों को लाम बंद करना चाहते हैं देखिए दरसल उनका चस्मा का पावर जो है, कुगरबर, हमारा राय होगा आपके चैनल से, आप उनसे प्रार्धना होगा, कि हमारा आँख का अस्पताल भी है, उनका पावर हम ठीक कर देंगे नमस्कार, भारत लाइब देख रहे हैं आप, अभी हमारे साथ आरजेडी सिभर के जिला अध्यक स्थाकुर धरविन सिंग मौजूद है, आपने इनको कुछ दिन पहले भी हमारे चैनल पे देखा गया होगा यह हमारे संपादक नमर मिश्राजी के साथ मौजूद थे, उन्हें इंटर्व्यू दे रहे थे, लेकिन इसके बाद अगर बात चीत करें तो सर सबसे पहला सवाल जो हम आपसे करेंगे, उस इंटर्व्यू सेशन के बाद आप पर, आपने जो कुछ भी उस इंटर्व्यू करके याद किया, और मैं आपके स्टूडियो में हाजिर हूँ, आपको बहुत बहुत सुक्रिया, चाह तक बात रही कि साथ शातकार में, जो मैंने कहा था, मैं उससे तिल भर भी इन्ने उन्हें हिलने वाला आदमी नहीं हूँ, मैं अपने ब्यान पर कायम हूँ, और मैं अ खोट से विधायक चुनना है, बेलसन में परतिनिधी का चुनाव होता है, मैं उस बयान पर बिलकुल कायम हूँ, और तमाम हमको जन समर्थन मिल ला है, अब जो अब कौन लोग हैं हम नाम न लेंगे, हम किसी लफंदर का नाम लेना मेरे संसकार में नहीं है, इसने मैं नाम नहीं लोगा, आप मुझे छमा करेंगे, लेकिन जो तरह तरह के रंग बिरंगी फेक आईडी से जो लिखवाते हैं, दवा बन बाते हैं, और वो से बेसी लोग बेलसन का, जो हमारा एस्टेंड है, ब्यान है, हमारा मुद्दा है, वहां का स्थानी है, उस पर समर्थन में बोलते हैं, आप देखिए हमारे फूंचो करके, मेसेंजर और वाटसप निजीते एकदम भरा परा रहता है, खोल करके भी लोग बोलना शुरू किये हैं, थुरा सा भय का महौल है, दहसत है वहां, लोगों का जान संसर में है, तो इसलिए उन सा बातों का कोई हवा पानी का आफर हम पर नहीं परना है, और अब तो उनको हमसे माफी मांग लेना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो पोस्ट किया, जितना बेलसन के लोगों का समर्धन उनके पाथी पर आया है, आईडी पर, माफी तो उनको हमसे मांगना चाहिए, लेकिन खायर कोई इसू नहीं, दूस अपराधिक प्रिष्ट भूमी की, तो एक और अपराधिक प्रिष्ट भूमी का महाखलनायक, अब मेरे जैसा आदमी जिस पर एको 107 नहीं, अब बताइए, एक मामूली आदमी जो जिस पर एको 107 नहीं हो, अब उनकारी कोई ऐसा रंगीन संगीन, आईपीसी का धारा से उ बाकी नहीं है, तो हिम्मत है मरा उनसे प्रस्न पूछने का, उन तो बेमतलब का गुसा होकर के बीच में चले आते हैं, हम तो लोगों को लाम बंद करना चाहते हैं, क्योंकि 30 वर्स का मेरा समाजिक जीवन है, राजनेतिक जीवन है, और बिहार भी स्विद्याले के छात र गुंडा का बूट दोनों खाये, और लफंदर से कैसे लरा जाता है, इसका हम को तकनिक मालूम है, और हम उस लराई को जारी रखेंगे, अगर बात करें सिभर समाहर नालाय परिसर में अगर बात करें, तो एक नीजी चैनल को जब वो अर जिनकी बात कर रहे हैं, अभी सित नहीं आते हैं उनके विरोध में? अगर ठीक नहीं लगा हुआ है, तो उबर खावर रस्ता बुझाता है, ठीक से देखाई नहीं देता है कि सामने का कोण आदमी है, तो मैं तो छित्र में जान हथेली पर ले करके, किस समय हम पर हमला हो जाए, किस समय हमारी हत्या हो जाए, इसको बगएर प्रभाह किये पर गाव देहात के तो कम टिंडरेज के जो लरकें हैं वही सोसल मीडिया पर है तो उससे भी देख करके उनको भी बेचना कर लेना चाहिए आते का पावर चस्मा का ठीक हो जाए तो सब बिरोधी भी बुझाने लगाए इसे बिसे हमको कुछ नहीं करना है हम उन पर नहीं कु जब पेटी बक्सा के खंदान भर के डिगरी लेकर रखते हैं पर उसने के लिए भया बेलसंड सो कूछ से क्या मिलेगा बेलसंड की बात करिए ना गायब तो कहीं ने कहीं तो यादव भी रहते हैं जब जो कोडिनेशन कमीटी की बात होती है तो गायब हो जाते हैं ते जनतादल का एक एक काल करता एक एक सिपाही सब कोई मैदान में अरा हुआ है कहीं कोई गायब उभोने वाला नहीं है राश्ट्रिय जनतादल गडिवों की पाठी है और विःच्छे दलितों का एक आवाज हे और उस आवाज को बन करके हम लोग मैदान में रहते हम लोग गायब होते हैं, न हम लोग गुसा करते हैं, न हम लोग घरवराते हैं, अब जाने जिनकी जमीन खिसक रही है, ओ अपना की से गुसा में हैं लोग, कौन-कौन प्रकार की धमकी दे रहे हैं, कौन लोग खाली मुह से, मतलब हम क्या बताएं आपको, बोलने में भी सरमाता है, लेकिन अब किसको बोलिएगा, जो आदमी 44 साल में लफंदर से भले आदमी नहीं हुआ, हम क्या बोलने हैं उस पर, हमको कुछ नहीं कहना है, आप जो सीधी तोर पे जो बात राजद की अभी कर रहे थे, आरजडी की बात कर रहे थे, तो हमाई चैनल के दर्सक है, कुछ दिनों से, डॉक्टर अगुबंस परसाज सिंग को ले करके, बेहत जो है, सक्रिये हैं, और हर जगह जो राजनिती में अभी महल देखी जा रही आपके पास कितना अपडेट है, इस पूरे मामले को ले करके, क्या चाह रहे हैं, डॉक्टर अगुबंस परसाज सिंग, राष्ट्रिये जनतादल के बरे नेता हैं, और आपको मालूम होना चाहिए कि अभी दिल्ली एम्स में बिमार है, तो कोई अभी राजनितिक संबाद हम लोगों से या किसी से नहीं हो रहा है, करसी के तोर पर तेलस्वी लिगये थे, क्या बात हुई दोनों नेताओं में, यह अभी किसी को मालूम नहीं, ऐसे परिस्थिती में कुछ भी जो अटकलवाजी है, हम उस पर किसी प्रकार की टिपनी नहीं कर सकते, रगवन सबावु हमारे परिवारी कभी वावक है, गार्जियन है, उनसे कोई राजनितिक रिस्ता नहीं है मेरा, एक परिवारी प्रिवार में तो कुछ मंद आतर रहता है, सब ठीक कर लिया जाएगा, समय के साथ सब कुल ठीक ठाक रहेगा, खबर यह आ रहे थी कि रमा सिंग को लेकर कि जो तेजसी आदब का रुख हो रहा है, फिर से नरम हो रहा है, वो चाहते हैं वापस उन्हें राजद में करवान चाह रहे हैं, इसको लेकर के वो ज्यादा नाराच चल रहे है, रमा सिंग की तो इंट्री हो रही है, बरे निताओं की बात है, माफ करिएगा, इस पर कोई प्रतिक रिया और कोई जानकारी भी मुझे नहीं है, इसलिए मैं इस पर कुछ नहीं का सकता है, तो अब और को लेकर के जनता के बीच में है, थुरा सा भय का महौल है, क्योंकि अभी जो लोग कहते हैं कि बिलसंद हमारे कबजा में है, उनके आवास पर जाईएगा, तो परिचे कराएंगे लोगों से, फलाना आदमी है, सत्रों को खून किये हुए है, फलाना आदमी गया के है, चिं चिंते हैं इनको, बरिगिनिया के हैं, बर्की भारी सूटर है, जितना आदमी को मारे, कोई जिन्दा नहीं बचा, और खास करके ऐसे लोगों से चर्चा करते हैं, जिन लोगों का मेरे हान भी आना जाना है, तो एक धंग से अपरत्यक्ष रूप की एक धंकी हुई, कि वो लोग जा करके इनको कहें, और कहते भी हैं, हम तुम मानसिक रूप से तयार है, कि हम पर किसी भी समय हमला हो सकता है, मैरे जान जा सकती है, लेकिन हम गो इसकी पर वाह नहीं, बेल संड के स्वाबिमान के लिए शरीर का एक एक कुतरा का खून है, अर वो बेल संड के के देन मैं करता हूं कहीं कभी कोई भी लफंदर हो गांधी का नाम बड़ी आदर के साथ ही देश में कम से कम अपराधिक प्रिष्ट भीमी का लोग गांधी का नाम लेकर नहीं बोले गांधी के आत्मा को बड़ा ठेस पहुंचता होगा गांधी का नाम पुझी नाम है हमारे राष्ट पिता किसी लफंदर के मुँझ से बार बार गांधी का नाम निकले इसे बिलसंड के लोगों को बड़ा दुख हुआ है तो अभी हमारे साथ आरजेडी के सिभर के जिला ध्यक्ष ठाकु धर्वन सिंग जी मौझूद थे जो जान हथेली पर ले करके अपने छेतर के बीच में निकल गए हैं और इन बातों को लेकर ये आस्वस्त भी हैं कि कभी जो है इन पर हमला हो सकता है लेकिन फिर भी ये मांसे ग्रूप से पूरी तरीके से तयार है और इस बार जो है अपने छेतर के लिए बिलकुल तयार दिख रहे हैं तो खबरों का सिल्सिना लगातार भारतला पजारी रहता है बिना मिलावट की खबरों के लिए आप लगातार देखते रहे हैं भारतला तब तक के लिए दीज़े इजाजत नमस्कार